हम सब जानते हैं ट्रेडिंग में RSI एक बहुत ही पॉपुलर इंडिकेटर है अल्मोस्ट सभी बिगिनर ट्रेडर्स अपने ट्रेडिंग में इस इंडिकेटर को यूज करना चाहते हैं फिर इसको सिखने के बाद वो जान जाते हैं RSI जब 30 के निचे होता है तब प्राइस ओबर सोल एरिया में है यहाँ पे बाई करना होगा क्योंकि इसके बाद RSI उपर जाएगा और प्राइस भी उपर जाएगा तो हमें प्रॉपिट होगा और RSI जब 70 के उपर होता है तब प्राइस ओबर बॉट एरिया में है यहाँ सेल करना होगा क्योंकि इसके बाद RSI निचे जाएगा और प्राइस भी निचे जाएगा तो हमें यहाँ पे सोट सेल करके प्रॉपिट होगा और यह भी सिख जाते है 30 और 70 के बीच में जब RSI होगा तब ट्रेडिंग में एंट्री नहीं लेना है दुसरा प्राइस और RSI के बीच जब बॉलिस और ब्यारिस डाइबर दिन्स दिखाई देता है तब बाइस सेल करना होता है इस रूल्स को भी सिख लेते है फिर यह टेडर को लगता है अभी तो मुझे ट्रेडिंग का ब्रोंभास्तरों मिल चुका है अब से मुझे धराधर प्रापिट होने लागेगा लेकिन रियालिटी में जब वो प्राक्टिकल ट्रेडिंग करने लगते है तो RSI का इस टेकनिक से उन्हें 10 में से 8 ट्रेड मे लॉस बुक करके निकलना होता है फिर लगातार जब ऐसा लॉस होता ही रहता है तब वो RSI बेकार है RSI काम नहीं करता है बोलके अपने ट्रेडिंग से इसको बाहर निकल देता है तो अभी मैं आपको एक सबाल पुछूंगा क्या आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लेम हो रहा है अगर हां तो सबसे बड़ी गलती आप यह कर रहे हो कि आप RSI को देखके प्राइस का अंदरजा लगने की कोसिस कर रहे हो जो बहुत बड़ी गलती है देखिए कोई भी इंडिकेटर को यूज करने से पहले बोई इंडिकेटर प्राइस अक्षन का कौन सी चीज को हमें बाता है उसे डीप ले आपको समझना होगा इसके लिए बोई इंडिकेटर बनता कैसे है उसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है अगर आप इसे सीके भी नहीं इसे यूज कैसे करे इसको सीके टेडिंग शुरू कर देते हो तो आप एक रोबोट की तरह टेड करोगे और वो इंडिकेटर आपके लिए क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है इसका गैन आपको कभी नहीं होगा तो आभी मैं आपको आडिये मात बहुत यह आसान तरीके से मैं आपको समझाओंगा जो भी कैलकुलोशन मैं आपको आगे दिखाओंगा वो सब कैलकुलोशन में कहना क्या चाते हैं उसे मैं आपको समझाते हुए जाऊंगा बस आप उसे ठिक से समझ लेना तो आगे जाके जब मैं इसका यूज करना सिखाऊंगा आप हार एक कंसेप्ट को बहुत आसानी से इंजाई करते हुए समझ पाओगे तो वीडियो का एक भी पॉइंट मिस मत क करते हैं इसका डिफॉल्ट नाहिता है 14 मतलब रिसेंट केंडल से प्रीबियास 14 केंडल का प्राइज अक्षन से रिसेंट केंडल का नीचे आरेसा का भैलूर निकल के प्लोट किया जाता है और केंडल टाइम प्रेम कुछ भी हो सकता है उससे कोई मतलब नहीं फिर नेक्स क केंडल बनता जाता है और आरेसाई प्लोट होते हुए एक लाइन की तरह प्राइज के साथ साथ जाते रहता है मैं सभी टाइम प्रेम का चार्ट में 14 पीरियोड्स आरेसाई यूज करता हूं जब इसका यूज आपको दिखाऊंगा तब मैं 14 पीरियोड्स आरेसाई का ही देके आपको समझाऊंगा लेकिन अभी calculation को आसान तरीके से आपको समझाने के लिए मैं 5 periods RSI का example देके आपको समझाता हूँ क्योंकि मैं 5 periods RSI यह plot करूँगा तो जीस candle का नीचे fast RSI value plot होगा उस candle से previous 5 candle रहना जोरूरी है अभी मालने थे fast candle open होता है 10 price पार और close होता है 11 में तो price एक point उपर गया मतलब एक point gain हुआ यह price नीचे नहीं गया मतलब price loss हुआ 0 point next candle किसी भी area में open होके close करता है 12 price पार तो previous candle का close से recent candle का close एक point से उपर गया मतलब इस candle में भी price एक point से gain हुआ तो इस candle में loss हुआ 0 point फिर 3rd candle कहीं पे open होके close होता है 14 पर तो previous candle का close से recent candle का close 2 point से gain हुआ तो फिर से इस candle का loss 0 point है फिर 4th candle कहीं open होके close हुआ 13 पे तो previous candle का close से gain हुआ 0 point और loss हुआ 1 point 5th candle कहीं पे open होके close होता है 12 पर तो यहाँ पे भी previous candle close से loss हुआ 1 point और gain हुआ 0 point अभी 5 periods का price action हमें मिल चुका है इससे RSI value निकलने के लिए एक formula का यूज करना है RSI equal to 100 minus 100 by 1 plus Rs अभी इस formula को solve करने के लिए आपको Rs का value निकल के लाना है Rs निकलने का एक formula है Rs equal to average gain divided by average loss अभी average gain और average loss पाने के लिए आपको price action से मिला हुआ इस table पर आना है तो इस 5 candle में total gain हुआ 4 point और total loss हुआ 2 point अभी इस gain point का average निकलने के लिए आपको इसे 5 periods से divide करना है तो हो रहा है 0.8 मतलब इस 5 periods में price 0.8 price point के average से उपर गया है और loss point का average निकलने के लिए 5 periods से इसे divide करना होगा जो हो रहा है 0.4 मतलब इस 5 periods में price 0.4 point average के इसाब से निचे गिरा अभी Rs निकलने के लिए average gain और average loss को यहां बिठाना होगा जो calculation से हो रहा है 2 अभी इस Rs का value को Rs.i main formula में हमें बिठा देना है अभी स्टेज में calculation को देखके किसी किसी को boring जरूर लगड़ा होगा तो मैं आपको बता दू आपको boring होने का कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इस formula को याद करके आपको Rs.i को निकलने का जरूरत नहीं होगा formula को आपको सिर्फ समझना है उससे आगे जब मैं आपको समझाओंगा RSI हमें कहना क्या चाते है तब आप उस concept को deeply समझ पाओगे और उसके साथ साथ आप RSI को बहतरीन तरीके से यूज करना भी सीखोगे तो RSI का formula में हमें सभी numeric number मिल चुका है तो इसका calculation हम आभी कर सकते हैं इसका calculation से हमें मिल रहा है 66.66 step by step calculation क्या हुआ है आपको देखना है तो देख सकते हो तो हमें इस latest candle का RSI 66.66 मिल चुका है यह RSI value 0 का निचे और 100 का उपर नहीं जाएगा क्योंकि formula ही उसी तरह बनाया गया है अभी मैं आपको RSI और प्राइस का जो relation है वो समझाने की कोसिस करूँगा तो यहां आप देखिए प्राइस का जो उपर जाने का point है वो अगर इससे भी ज़्यादा होता तो क्या होता तो प्राइस अगर उपर की और ज़्यादा गया होता तो gain भी ज़्यादा होता मालने तेप प्राइस ज़्यादा उपर जाने के लिए gain point 6 हुआ तो जो average point है वो होगा 1.2 तो जो RS है वो होगा 3 अभी इस RS value को RSI formula में बिठा के calculation करते है यहां आप step by step calculation देख सकते हो अभी RS आया 75 तो मतलब price उपर जाने का point अगर ज़्यादा हो रहा है नीचे जाने का point से तो RS value ज़्यादा हो रहा है और RS value ज़्यादा होने के करान RSI भी ज़्यादा हो रहा है तो हम कह सकते जितने periods का RSI हम देख रहे हैं उस periods के अंदर अगर price बढ़ने का point ज्यादा है गिरिने का comparison में तो RSI increase होगा लेकिन price अगर बढ़ने के जगा ज्यादा गिरता है तो क्या होता है एक बढ़ देख लेते हैं माल लेते इन periods के अंदर price total 6 points से नीचे गिरा और 2 points उपर गया तो obviously price गिरिने का डपतर यहां downside होगा और यहां average gain हो रहा है 0.4 और average loss हो रहा है 1.2 मतलब price is दोड़ान 0.4 average के हिसाब से उपर गया और 1.2 average के हिसाब से नीचे गिरा तो यहां RSI हो रहा है 0.33 और RSI formula से RSI निकल के आ रहा है 23.something तो यहां आप देख रहा है हो जब इस periods में price गिरने का point जदा हो रहा है बढ़ने का point से तो RSI गिर रहा है लेकिन trading जब हम करते है तब RSI 30 के नीचे जब होता है तब हम buy करने का सोचते है तो क्या price जब एक रपतार से नीचे गिर रहा है उस time buy करोगे तो आपका answer होगा नहीं लेकिन आप RSI को देखते हुए ऐसा ही करते हो और ज़्यादा टाइम आपको loss book करना होता है यहां buy करना गलत नहीं है लेकिन स्रिफ RSI को देखके यहां buy करना गलत है इसको price action के साथ combination में आपको buy decision लेना होगा जो मैं आपको आगे सिखाऊंगा अभी RSI को देखते हुए उस प्रियोट के अंदर price action में जो कुछ भी हुआ उसका conclusion कैसे निकलता है उसे समझने की courses करते है जैसे मान लेते है RSI यहां पे 50 है तो हम जानते है RSI maximum 100 टक जा सकता है तो 100 से current RSI को minus करना होगा तो हो रहा है 50 अभी 100 को इस 50 से divide कर देना होगा तो हो रहा है 2 अब इस 2 से 1 को माइनस करना होगा तो हो रहा है 1 तो बढ़ने और गिरने का रेश विए होए 1 इस टू 1 मतलब अगर RSI 50 है तो हमें जानने को मिल रहा है उस पिरियोड के अंदर प्राइस अगर एबरेज 1 पॉइंट उपर गया तो 1 पॉइंट नीचे भी गिरा मतलब आप मोटा मोटी कहाए सकते हो इस दोड़ान प्राइस को बायर्स और सेलर्स कोई भी अपने कंट्रोल में नहीं कर पाया दोनों ही प्राइस को अपने कंट्रोल में करने के लिए सेम एफर्ट डाल रहा है अभी जो मैं आपको 50 RSI से 1 to 1 कल्कुलोशन करके दिखाया जिससे आप प्राइस अक्षन का कंकुलोजन निकल पा रहे हो ये कल्कुलोशन आप किसी भी RSI भैलू को देखके निकल सकते हो और उसका एक रेशियो आपको मिल जाएगा जिससे आप प्राइस अक्षन का कंकुलोजन निकल पाओगे और दो एक्जाम्पल में देता हूँ ताकि ये कल्कुलोशन आपका दिमाग में बैठ जाए माल लेते है RSI 70 तो फास्ट इसको आपको 100 से माइनस करना होगा तो हो रहा है 30 आभी 100 को इस 30 से डिबाइट करना होगा तो हो रहा है 3.33 इस 3.33 से 1 माइनस कर देना होगा तो हो रहा है 2.33 तो बरने और गिरने का रेशियो हो रहा है 2.33 is to 1 मतलब उस periods के अंदर price अगर 1 point नीचे गिरा तो 2.33 उपर चड़ा मतलब इस दौड़ान buyers price को control कर रहा है अभी मान लेते RSI 30 अभी 100 से 30 को minus करना होगा तो हो रहा है 70 अभी 100 को 70 से divide करना होगा तो हो रहा है 1.42 1.42 से 1 minus कर देना होगा तो हो रहा है 0.42 तो बारने और गिरने का ratio हो रहा है 0.42 is to 1 मतलब इस periods के अंदर price अगर 1 point नीचे गिरा तो उपर चरह 0.42 मतलब price के उपर इस दौड़ान seller का control है तो ultimately RSI आपको ये indicate कर रहा है कि जितना periods आप RSI select के हो हो उस periods के अंदर price का रबतार कौन सा side कैसा है और उस रबतार के हिसाब से आप ये conclusion निकल पा रहे हो कि price के उपर अभी buyers और sellers में से किसका control है अभी आप देखिए price action से भी इस conclusion तका पहुँच सकते थे लेकिन price action के उपर इतना deep understanding एक beginner level टेलर का नहीं होता है तो उन्हे price action को समझने के लिए RSI का help लेना पड़ता है और RSI आपको price action को समझने में ही help करता है इसके आगे RSI आपको और कुजी भी नहीं बताता है तो मैं आशा करता हूँ RSI के बड़े में अभी तक आपको एक deep understanding आच चुका है अभी इस understanding के उपर बेस करके price action के सत कंबिनेशन में अलग अलग तरीके से इस RSI को आप अपना trading में इस्तेमाल कर सकते हो बहुत सरे traders अपने अपने style के इसाप से different method से इसे use करता होगा लेकिन मैं mainly RSI को तीन तरीके से use करता हूँ फास्ट, price trend का confirmation लेने के लिए सेकेंड, bullish plus bearish divergence with price action के combination के साथ और hidden bullish plus hidden bearish divergence with price action के combination के साथ और थार्ड, price action से मिला हुआ buy sell decision का confirmation लेने के लिए तो ये सभी topic आपको next video में details के साथ समझाऊंगा अभी समझाने जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो next video जिनको चाहिए वो comment में RSI part 2 जरूर लिख देना इस वीडियो में दिया हुआ जनकरी अगर आपको अच्छा ना लगी तो क्या करना है आपको पता ही है लेकिन अगर अच्छा लगा कुछ useful सिखने को मिला तो वीडियो को अपने ग्रूप में share जरूर करना इस वीडियो में फिलाल इतना हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए कोई concept के साथ